जब भी कोई घटना होता है निर्भया का नामा का लेकिन निर्भया के घटना से उसके मोवत से हमने क्या सिखाAY? हमारे सिस्थम ने में क्या बदलावाया? हमारे कानूर में जो भी बदलाब उसमें क्या हुआ? आज भी हम 2012 में ही खड़े हैं? पुलिस अब वो नहीं समझा रहा है कि वो किसके खिलाब परदर्सन कर रहे हैं हमारे सिस्टम ने में क्या बदलावाया हमारे कानून में जो भी बदलावा उस पे काम का क्या हुआ आज भी हम 2012 में ही खड़े से सबसे पाले तो मैं यह अपने तरफ से एक आना चाहूंगी कि जो बच्ची के साथ घटना होई है उसके साथ जो गरिंग्दिगी होई है जो भी मुझरीम उसमें सामील है यह खाए या एक से जादा है उनको जल्द से जल्द पकड़ा जाए जल्द से जल्द उनको सजा मिले लेकिन आज छे दिन हो गया ना पूलिस और अभी कोई दिसीजन पर नहीं पहुंचा गया कि नहीं उस बच्ची के साथ एक था या और कोई सामील है यह उसको कैसे इंसाफ मिलेगा यह सोचना बहुत दूर की बात जो भी हला तो अहां पैदा हुए है कि डाक्टर सवाज उठा रहे हैं कि नहीं हमको सपोर्ट चाहिए हमको स जाहिए उस बच्ची को इनसाफ चाहिए क्योंकि जीस तरह से हस्पीटल के अंदर उस बच्ची के शार्थ घटना हुई है यह सोचनीक बीसाई है बहुत अफसोस जनक है कि हास्पीटल के अंदर जहां बच्ची डिवटी कर रहे हैं मरीजों के साथ काम कर रहे हैं मरीजों की सेवा कर रहे हैं उनका इलाज कर रहे हैं और वहीं पे उसके साथ एतना घीनवना अपराध हो रहा है तो अगर कहते हैं कि डाक्टर भगवान होते अगर डाक्टर अगर हास्पीटल के अंदर खुच जहां वो डिटी पे है और वहां वो सुरक्षित नहीं है तो आप आम महिला और बची के लिए क्या हां क्या सोच सकते लेकिन सबसे दुर्भाग्य जनक यह है कि जो वहां पे हलाग पैदा हुई है हम अपिर करें एक दूसरे पे ठोप रहे हैं परदर्शन कर रही है बजाए कि वो उस केस पे काम करें महिला सुरक्षा पे बात करें अपने कानून में जो भी कम्या है उसको कुरा करें लेकिं नहीं वहां पे तो जिनके जो मुख़मंत्री है उनके अंदर सवास्त मंतरा रहा हैं उनके अंदर सारे उनके रूल हैいうこと है पुलीस है और्च आपboy किसे खिलाब परदर्सन कर रहे हैं किस से फासे मांग रहे हैं, रूल तो उनके हाथ में है, कानून उनके हाथ में है, कम से कम उन लोवर कूर तो तक केस को साफ-चुतरा सरकार पहुंचा सकती है, तो चिंता जनक है कि ज़ो भी उह डाक्टर्स ऑवाज उठा रहें उस बची के लिए अपने सेप्टी के लिए उनको दबाया जा रहा है उनको दबाने के लिए उनको डराने के लिए हस्पीटल के अंदर एक भीर आती है तोड़ थोड़ करती है मार पीट करती है उनको धमकी देती है नर्सों को कि हम उसी डाक्टर की तरह हालाद कर तो मैं आपके चाइनल के के सोचने की जरूरत है, शरकार को सोचने की जरूरत है कि आज भी जब भी कोई घटना होता है निर्भया का नाम आता है, लेकिन निर्भया की घटना से उसके मौवद से हमने क्या सिखा है, हमारे सिस्टम ने में क्या बदलावाया, हमारे कानूर में जो भी बदलावा उस पे काम कि क्या हुआ आज भी हम दो हजर बारह में ही खड़े तो हम में चाहते हैं कि जो भी हमारे डाक्टर्स बाहर रोट पे हैं उनको इंसाफ मिले उस बच्ची को इंसाफ मिले उस माबाप को इंसाफ मिले क्योंकि ये घीनवना जो अपराध हुआ है जो उनके माबाप के बयान आ रहे हैं टीवी पे देख रहे हैं कि पोस्ट माडव रिपोर्ट कुछ और कह रहे हैं जिस तरह से बची के साथ बढ़ बढ़ता हुई है तो कहीं नहीं हां लग रहा है कि हम लोगों के न पात कर रहे हैं पोस्ट माडव रिपोर्ट सामने आ रहे हैं तो उस तरह से तो लग रहा है कि बच्ची के साथ कुछ और ही हुआ उसमें कुछ कोई और भी सामिल है क्योंकि एक आजमी इतना काम नहीं कर सकता अके ले तो हमें ही चाहेंगे कि जो भी हुआ बच्ची अब इस दुनिया में नहीं है तो उसके माबाब को इंसाफ मिले जो हमारे डाक्टर्स बाहर परदर्सन कर रहे हैं उनको जो भी मांगे हैं सरकार उनकी मदद करें आज है दित हो गया अब कहीं कोई कोई उस केस में कुछ भी निकल के नहीं आ रहा है अब ही एक मुजिरिम पकड़ा गया है तो जो कुछ है केस में लग रहा है कि नहीं कोई और सामिल है तो इस पर जाच होनी चाहिए और जल्द सजेई शामने आने चाहिए तभी तो केस आगे बढ़ेगा तभी तो छे दिन हो गया कुछ भी सामने नहीं आया तो उसके माबा हैं उनको कैसे क्या याप करेंगे क्या जबाब देंगे तो यह सर्खार का खर्ज बनता है कि उस बची के साथ जो की नावना अपराद हुआ है उन सारे मुझरिमों को जो भी इसमें सामीर है सब को अरेश्ट किया जाए सब को सजा हो जो डाक्टर बाहर बैठे हैं घरने पर बैठे हैं उसको सरकारा स्वस्त करें कि नहीं हम आपकी मान पूरे करेंगे आपको सेप्टी परवाइब करेंगे तब ही जाके हलाद सूदरेंगे और उमीद करते हैं कि बच्ची को जल्द से बहुत सारी आवाजे उठ रही है मुखे मंत्री के रेजिंग्नीशन की भी आवाज उठ रही है आपको क्या लगता अप क्या कहना चाहेंगे इसमें देखिए ये सरकारी सरकार का अपना अपना वो है लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगी कि एक महिला होने के नाते जीस तरह से कियस में हो रहा है या ऐसा नहीं होना चाहिए उनको परिवार के साथ उनको खड़ा होना चाहिए परिवार को रिश्वास दिलाना चाहिए कि नहीं हमें हाके मुखमंतरी हैं, हेल्ज मनिश्टर हैं, आप को इंसाफ मिला, बजाए की जो तोड़ फोड हो रही है, जो तब अदले हो रहे हैं, इसकी जरूरत नहीं है, जरूरत है, आप इस पर काम करिए, आप हस्पीटल के अंदर जो भी सबूत हैं, उसको कलेक करवाएं, और बची को इंसाफ मिले इस पर काम करें, आगी सवाल नहीं चाहिए जिससे इन केसिस में लगाब लगे, देखिए, बारह तरह साल हो गए, बहुत चीजे ठीक हुई है, बदली है, अगर नहीं कुछ बदला है, तो महिला, महिलाओं के साथ रे बलतकार, महिलाओं के साथ घटनाएं, क्यूंकि हमें नहीं लगता है कि महिला सुरक्षा के लिए, महिला के साथ घटनाएं हो गई है, उनके इंसाफ के लिए कुछ काम हुआ है, कानून जरूर बनाए गए है, फास्टेपोर्ट जरूर बनाए गए है, लेकिन उसके काम नहीं। जविए बइचांकेशानागाई, उनका पौपषन करेगे, उनकी माहे मुश्योप पूरी करेंगे। तो महिलाय सुरक्षित कैसे हogy उनके मुझरूमों को सजह भात होगी। झाल झाल